I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
अगर आप भी ग्रे हेयर से परेशान हैं मेरी तरह तो ये वीडियो एकदम से आपके लिए है। festival आ रहे हैं और time की है कमी। आपको चाहिए एकदम से स्ट्रेट हेयर, बिल्कुल भी ड्राइनेस नहीं चाहिए बालों में, परफेक्ट मॉइस्चराइज़र चाहिए और बालों की ग्रोथ होनी चाहिए, बिल्कुल भी बाल झड़ने नहीं चाहिए। तो टोटल आपको इस वीडियो में आपको मिलने वाला है सब कुछ एक ही बार में। बिल्कुल आपको बार बार कुछ भी करना नहीं पड़ेगा, बिल्कुल आपको लगेगा आप स्पा करा करके आए हैं, ऐसा सोल्यूशन मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ। तो चेकआउट कीजिए मेरी ये वीडियो, बहुत ही अच्छी रेमेडी मैं आपके लिए बालों के लिए लेकर के आई हूँ। एक ही बार में बेहतरीन आपको ग्रोथ मिलेगी, आपको मॉइस्चराइज़र मिलेगा, साइन मिलेगी और रूखे रूखे तो शुरू करते हैं आज की वीडियो।
भी नहीं लगेंगे।
इसके लिए ले लेने हैं हमें अलसी के बीज, फ्लैक्स सीड्स बोलते हैं इन्हें हिंदी में, और बहुत ही कारगर होते हैं ये हमारे लिए, हमारे बालों के लिए, ग्रोथ के लिए, और सर्दियों में तो बहुत अच्छे हैं हमारे बालों के लिए
अच्छा पोषण हो।
और बहुत अच्छा मॉइस्चराइज़र देते हैं हमारे बालों के लिए। तो ज़रूर आप इसे इस्तेमाल करें। इसका मैं बना रही हूँ जेल। तो इसके लिए एक बाउल भर के मैंने ले लिए ये फ्लैक्स सीड्स। तो मैंने यहाँ पे दो कामों के लिए ये दो बाउल डाला है, लेकिन मैंने एक छोटा सा बाउल, बहुत छोटा बाउल है, तो एक बड़ा कप भर के यानी कि दो गिलास पानी लिया है और एक छोटा सा बाउल, बहुत छोटा सा, मतलब अगर चम्मच से काउंट करेंगे तो ये लगभग तीन चम्मच फ्लैक्स सीड्स हैं। इसका अच्छे से जेल बना लेंगे। जब पानी अच्छे से उबल जाएगा, आपको दिखने लग जाएगा, स्पून को ऐसे उठाएंगे तो ऐसे टपकेगा जेल। तो परफेक्ट हमारा जेल बन गया है। इसे ज़्यादा नहीं करना है, बस उबाल आएगा और आप ऐसे चम्मच से ऐसे करेंगे तो जेल बन के तैयार है। फटाफट से इसे हम बाहर निकालेंगे, एक बाउल लेंगे और जेल को सारा हम ट्रांसफ़र कर देंगे बाउल में इस तरीके से। ये देखिए फटाफट से हमारा जेल बन के रेडी हो गया है। अब एक मॉइस्चराइज़र पहले हमें तैयार कर लेना है। तो इसके लिए मैं यहाँ पे क्या कर रही हूँ, आधा कप हमने जेल ले लिया है, इसमें डाल दिया दो चम्मच भर के सरसों का तेल, एक चम्मच भर के नारियल का तेल। दोनों चीज़ें ही अच्छे से मिक्स कर देंगे और ये गरम-गरम में ही करना है, जब जेल एकदम से गरम होगा। तो जेल तो हमारा जो अलसी के बीज वाला है वो तो हमारे बालों को स्मूथनेस और कंडीशनर का काम करेगा ही करेगा, साथ में जो सरसों का तेल होता है उसके फ़ायदे तो आप जानते ही होंगे। बहुत अच्छा कंडीशनर है, वो भी स्मूथनेस देता है, बालों की जड़ों को मजबूती देता है और नारियल का तेल भी बहुत अच्छा होता है। जेल हमारा बनके रेडी हो गया है। तो इस काम को आपको ज़रूर करना है और festival आ रहे हैं तो ये काम आप तुरंत के तुरंत करके रखें, ऐसा नहीं कि इसमें लापरवाही करें। अगर आपको इंस्टेंट ग्लो चाहिए, अपने बालों की ग्रोथ चाहिए और एकदम से ऐसे हेयर चाहिए बिल्कुल स्पा वाले, तो इसमें बिल्कुल भी लापरवाही नहीं करनी है। अलसी के बीज ज़रूर लेकर के आएँ, जेल ज़रूर बनाएँ। तो चलिए अब बनाते हैं हम मेहंदी। मेहंदी बनाने के लिए यहाँ पे मेहंदी ले लेनी है, अच्छी क्वालिटी की मेहंदी लेनी है, कोई भी अच्छी कंपनी की या फिर अच्छी जो भी आपको मिले, अच्छी मेहंदी होनी चाहिए। अब इसमें तीन चम्मच भर के मैंने डाल दिया है गुड़हल के फूल का पाउडर। जी हाँ, गुड़हल के फूल के फ़ायदे आप सभी को पता ही होंगे। गुड़हल का फूल कितना अच्छा होता है हमारे हेयर की ग्रोथ के लिए, कंडीशनर के लिए, बहुत अच्छी कलर देता है हमारे हेयर को। तो आप इसमें ज़रूर डालें गुड़हल के फूल का पाउडर, किसी भी दुकान में आराम से आपको मिल जाएगा। दो चम्मच डाल दिए मैंने इसमें बारीक पीस करके चाय पत्ती। जी हाँ, मैंने ऐसी ही डायरेक्ट चाय पत्ती डाली है पीस करके। और बहुत से लोग पानी बना करके डालते हैं, लेकिन अगर आप ऐसे ही पीस करके डालेंगे, लेकिन आप ये मेक श्योर कर लें कि बिल्कुल पिसी हुई, बिल्कुल बारीक होनी चाहिए। तो अगर आप इसे ऐसे ही डालेंगे तो बहुत अच्छा ये कंडीशनर देगी, हमारे बालों को रंग देगी, ग्रोथ देगी, बहुत देर तक टिकी रहेगी हमारे हेयर में। अगर आपके पास बिल्कुल भी ऐसे फाइन पीसने के लिए कुछ है नहीं, नहीं पीस सकते हैं, टाइम नहीं है, तो बिल्कुल अच्छे से उबाले पहले पानी में। पानी में उबाल करके दो तीन मिनट तक अच्छे से ठंडा होने दें, उसके बाद उसका पानी डाल दें चाय पत्ती का। अब जो हमने जेल रेडी किया था उसमें से तीन चम्मच जेल हम डाल देंगे इस मेहंदी में। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और गर्म पानी में इसे घोलना है। अच्छे से गर्म पानी होना चाहिए। गर्म पानी में घोलने के बाद मेहंदी जब अच्छे से खुल जाएगी, इसमें डाल देंगे दो चम्मच कर्ड। जी हाँ, दही। दही बहुत अच्छी होती है हमारे बालों के लिए।
कर्ड में काफ़ी अच्छी मात्रा में प्रोटीन होता है जो हमारे बालों को अच्छे से कंडीशनर देगी, बालों को स्मूथ बनाएगी, एकदम से बहुत सिल्की सिल्की हमारे हेयर हो जाएंगे। अब इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे कर्ड को और अब इसे ढक के रख देंगे तीन से चार घंटे के लिए। तीन से चार घंटे हो गए हैं, सर मैंने पहले धुल लिया था और अब इसमें करेंगे हम अप्लाई मेहंदी को। लेकिन आपका सर ज़रूर धुला हुआ होना चाहिए और आप देख सकते हैं मेरे कितने ग्रे हेयर हैं, बहुत ज़्यादा ऊपर करती हूँ और इनकी जड़ों में बहुत ज़्यादा और पूरे के पूरे मेरे ग्रे हेयर हैं, मतलब कि पूरा ऐसा नहीं कि थोड़े थोड़े बस जड़ों जड़ों में है।
तो कुछ ज़्यादा ही है।
अगर एक भी ग्रे हेयर है तो वो फुल ग्रे हेयर है। अच्छे से बालों को सुलझा लेंगे। सुलझाने के बाद ऐसे जड़ों से लेंगे, एक एक स्ट्रिप ऐसे लेनी है हमें और इस तरीके से मेहंदी को अप्लाई करेंगे अच्छे से। जड़ों से लेकर के पूरी जितनी भी हमारी लेंथ है हेयर की, पूरा इस तरीके से अंदर तक अच्छे से अप्लाई करना है। धीरे धीरे इस तरीके से बन बनाते चले जाएंगे अपने सर पे बहुत आसानी से। और मैंने कोई ग्लव नहीं पहना हुआ है क्योंकि ग्लव अगर पहन लेते हैं तो अच्छे से मेहंदी नहीं लगती है। और बाकी अगर आप कंफर्टेबल है तो आप ग्लव वगैरह पहन लें। और मेरे पास यहाँ पे कैप भी नहीं थी, सावर कैप जो होती है, तो मैंने यहाँ पे लगा ली है ये पॉलीथीन। जी हाँ, तो अब कुछ भी नहीं था क्योंकि मेहंदी को सूखने नहीं देना है।
दो से तीन घंटे इसे ऐसे ही छोड़ देना है। तीन घंटे बाद हम सर धुलेंगे और मेरे पास कैप नहीं थी तो मैंने यही कवर बना लिया इसे ही। और आपके पास भी अगर ना हो तो आप भी इस तरीके से कर सकते हैं। तीन घंटे बाद सर को अच्छे से धुल लेंगे। और ये देखिए तीन घंटे बाद मैंने सर को धुल लिया था और पॉलीथीन मैंने इसलिए लगाई थी क्योंकि मेहंदी सूखती नहीं है आसानी से। जब हम सर धुलते हैं बहुत आसानी से मेहंदी निकल जाती है बालों में। और अब आप मेरे बालों का कलर देख सकते हैं और इनमें बाउंसीनेस देख सकते हैं बालों में। बिल्कुल भी आपको लग ही नहीं रहा होगा कि मैंने मेहंदी लगाई है, बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा है।
ये मेहंदी वाले।
जैसे मेहंदी से कितने ड्राइनेस हो जाती है बालों से, लेकिन आप इस तरीके से मेहंदी लगाएंगे, इस तरीके से मेहंदी का पेस्ट बनाएंगे तो बिल्कुल भी आपको कोई अलग से कंडीशनर कुछ भी लगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। आप एक वॉश में कहीं पर भी जा सकते हैं, कोई भी फंक्शन अटेंड कर सकते हैं। आपको बार-बार कुछ भी करना नहीं पड़ेगा कि अभी ये करना है अभी वो करना है। तो बहुत ही अच्छे, मैं तो मतलब इस पैक को बना करके काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फाई हुई हूँ। होप हंड्रेड परसेंट श्योर मैं गारंटी दे रही हूँ आप भी तरीके से मेहंदी अप्लाई करेंगे, बिल्कुल भी वो ड्राईनेस आपको नहीं लगेगी।
से TRAI करेंगे तो ज़्यादा हैप्पी हो जाएंगे।
जैसे मेहंदी लगाने के बाद वो ड्राई ड्राई हेयर हो जाते हैं, बहुत कड़क हो जाते हैं, बिल्कुल भी नहीं होंगे अगर आप बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप मेरी तरह फॉलो अप करेंगे। अब लेकिन अगर आपको और भी इंस्टेंट ग्लो और भी स्ट्रेस स्ट्रेट हेयर चाहिए, बिल्कुल ऐसे चाहिए बिल्कुल जैसे हम स्पा से करा करके आए हैं, तो उसके लिए एक और सोल्यूशन है मेरे पास। बिल्कुल आपको कुछ भी नहीं करना है, जो हमने किया है उसी में से कुछ और भी मेरे पास एकदम से मैजिक वाला है, आप उसे ज़रूर TRAI.
तो आपने देख
बिल्कुल भी साइन में कोई कमी नहीं है, स्ट्रेट है बाल, बहुत ही एकदम से बिल्कुल भी रफ नहीं है। तो चलिए दूसरा पैक भी हम बनाते हैं। तो दूसरे पैक बनाने के लिए मैंने यहाँ पे क्या किया है, जो हमने जेल बनाया था सरसों के तेल और अलसी के बीज का, जो हमने जेल बनाया था वही वाला जेल ले लेना है और इसमें डाल देना है एक विटामिन ई का कैप्सूल। विटामिन ई हमारी ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा है, बालों की ग्रोथ में बहुत अच्छी मदद करता है, सभी को इसके बेनिफिट पता होंगे। तो एक ही डालना है, एक ही काफ़ी है। और अलसी के बीज का तो जो जेल बनता है उसका तो कोई जवाब ही नहीं है, कितना अच्छा कंडीशनर देगा हमारे बालों को, ग्रोथ तो देता ही देता है, प्लस जो हमारे ग्रे हेयर होते हैं उन, उनको भी रोकता है।
परफेक्ट।
ये एक कंडीशनर बन करके रेडी हो रहा, हो रहा है। जो आप मार्केट से इतना महंगा महंगा कंडीशनर खरीदते हैं और उसमें केमिकल भी होता है, लेकिन आप इसे घर में ही इस तरीके से रेडी कर सकते हैं। और अब बस इसे हमें अप्लाई करना है, बिल्कुल वैसे ही जैसे हमने मेहंदी में के लिए अप्लाई किया था, सॉरी मेहंदी अप्लाई की थी, बिल्कुल जड़ों से लेकर के पूरी नीचे तक जो हमारी पूरी
बालों की जो ग्रोथ है, जितनी लंबाई है, बिल्कुल उतना ही पूरा लंबाई तक हमें इसे लगा लेना है। लगाने के बाद अगर आप रात में लगा रहे हैं तो ओवरनाइट इसे छोड़ दे लगा करके, लेकिन मैं दिन में लगा रही हूँ क्योंकि पूरी रात इसे छोड़ करके फिर बिस्तर पे वो ऑयल ऑयल हो जाएगा काफ़ी ज़्यादा और बहुत अजीब से हेयर हो जाएंगे, तो इसलिए मैं दिन में ही अप्लाई कर रही हूँ, मतलब मैं नेक्स्ट डे लगा रही हूँ इसे मॉर्निंग में। अब पाँच से छः घंटे मैंने इसे लगा करके छोड़ दिया था। पाँच से छः घंटे बाद मैंने अपने बालों को धुल लिया है और अब इसका आप मैजिक देख सकते हैं। बिल्कुल परफेक्ट इसका कलर, इसकी जो साइन है बालों में, जो मेरी साइन आई है ना, मतलब मेरा दिल खुश हो गया। और मैं रिकमेंड ज़रूर करूँगी, आप इसे एक बार ज़रूर TRAI करें। festival आ रहे हैं, आपके पास बिल्कुल भी time नहीं है, इस तरीके से ज़रूर TRAI करें। इस पैक को बनाएं, मेहंदी को बनाएं, इस कंडीशनर को बनाएं, आप बिल्कुल खुश हो जाएंगे। हर किसी को इसे सजेस्ट करेंगे। बिल्कुल केमिकल फ्री है, कुछ भी नहीं है, घर में ही सब सामान मिल जाएगा। बस आपको लाना है तो क्या, बस एक विटामिन ई का कैप्सूल। वैसे तो सभी सामान लाना है, लेकिन नॉर्मल आपको मार्केट में किसी भी दुकान पे आपको ये सारा सामान मिल जाएगा। ऐसा नहीं बहुत महंगा है, बहुत पैसे खर्च करने हैं। अगर आपको भी अपने बालों से प्यार है और आप भी चाहते हैं कि इस festival, इन festival में आपको भी अच्छा लुक मिले, अच्छी ग्रोथ मिले, तो आप भी ज़रूर TRAI करें ये पैक जो बहुत ही अच्छा।
और आप देख सकते हैं मेरे बालों में एक भी ग्रे हेयर नहीं दिख रहा है, बहुत ही परफेक्ट इसका रिजल्ट मुझे मिला है, बहुत ही अच्छा कलर आया है, एकदम से चमक रहे हैं मेरे बाल, एकदम से शाइन कर रहे हैं। तो आप भी इस पैक को ज़रूर TRAI करें। मैं बार-बार आपसे बोलूँगी, ये देखिए बिल्कुल चेंज हो गया है कलर और बहुत ही अच्छा कंडीशनर मिला है जो आप बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करके लेते हैं, लेकिन आपको घर में ही ये कंडीशनर आपको मिल जाएगा। ऐसा लगेगा अभी आप स्पा करा करके आए हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो फैमिली फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें, हर किसी को इसका बेनिफिट मिलना चाहिए, क्योंकि हेल्थ हमारी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। अगर हमारी हेल्थ ठीक रहती है, हमारी बॉडी के हर पार्ट अच्छे रहते हैं, सही सलामत रहते हैं, तो हम बहुत ज़्यादा हैप्पी रहते हैं। तो फैमिली फ्रेंड्स में भी इसे बिल्कुल भी शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हर किसी को इसका बेनिफिट मिलना चाहिए।
और ज़्यादा से ज़्यादा आप चैनल पर नए हैं तो
लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। सब्सक्राइब बिल्कुल फ्री है, तो एक बटन दिख रहा होगा उसे ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें। Thank you, bye bye.